जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हो विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane Asan में। दोस्तों, हमारी सीरीज शुरू हो रही है बी योर ओन डॉक्टर के ऊपर। हमारा जो Health है ना, ये हमारा सबसे बड़ा खजाना है, लेकिन हमारी बुरी आदतों की वजह से हम इसे खोता जा रहे हैं। आज हम जानेंगे इसके बारे में करमजीत सिस्टर के साथ। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, बहुत ही कमाल की सीरीज़ आपने इंट्रोड्यूस की है, बी योर ओन डॉक्टर। सबसे पहला सवाल जो मेरे मन में आता है जब मैंने इसके बारे में सुना कि ये हम क्यों कर रहे हैं, ये सीरीज़, इसके पीछे का लक्ष्य क्या है?
आ, इस पूरी सीरीज़ को बनाने के पीछे जो लक्ष्य है, जो मकसद है, वो ये है कि हम हर एक परिवार का हिस्सा बन सकें।
जी।
Zindgi Bane Asan हर एक परिवार का हिस्सा बन जाए। और जैसे कि नाम है Zindgi Bane Asan, तो हमारी ज़िंदगी क्या वाकई में इतनी इजी गोइंग हम ब, हमारी ऑलरेडी है या हम उसको बनाने में और कैसे मदद कर सकते हैं लोगों की, वो मन में एक संकल्प उठा कि कैसे हम सभी को हेल्प करें कि हम अपने ही घर में अपनी पूरी फैमिली के लिए और ख़ुद के लिए हम अपने चिकित्सक खुद बन सकें।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल।
यानी कि ठीक है, हम बहुत बड़े एक मल्टीपर्पज़ डॉक्टर नहीं हैं कि क्योंकि जो डॉक्टर शब्द है वो कहीं ना कहीं टेक्निकल हो जाता है, और एक चिकित्सक मतलब कि हम अपनी खुद की रेमेडी, खुद की चिकित्सा भी खुद कर सकते हों।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर कुछ बेसिक चीज़ें हमें मालूम हो तो हमें आधी रात या कभी किसी ऐसी जगह पर हैं जहाँ पर कोई एड नहीं है, जहाँ पर कहीं कोई सोर्स नहीं है, या फिर घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े बुज़ुर्ग हैं, पेरेंट्स हैं, स्पाउस है, एनीबडी, छोटे से लेके बुज़ुर्ग तक जितने भी लोग घर में हैं, हर किसी के भोजन में, उनके ख्याल रखने में, उनकी सेहत में कहाँ-कहाँ हम योगदान दे सकते हैं और उनको सेहतमंद बना सकते हैं, तो उसके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी ये सीरीज़, जिसमें हम ये जानेंगे कि हम खुद को भी कैसे ठीक रखें और हम दूसरों को भी अपने परिवार में कैसे ठीक रखें, एटलीस्ट एक बाउंड्री में, कि परिवार की एक बाउंड्री में मैं अपना और अपने परिवार का चिकित्सक कैसे बनूं।
जी। जी। बिल्कुल।
क्योंकि इसमें एक बहुत अहम बात आती है और वो ये है 80-20 का rule, a rule of 80-20.
Okay. Okay.
So during the journey of uh, the practice of Ayurveda and homeopathy, naturopathy and yoga, I understood and uh, diving deep into the concepts ये समझ में आया कि 80% वैल्यू आत्मा की है,
ओके।
जो जीवनी शक्ति है हमारे अंदर, जिसको हम ओजस कहते हैं या जिसको हम वाइटल फोर्स, वाइटल एनर्जी बोलते हैं, उसकी जो वैल्यू है that is 80% and 20% is the value of this physical body, and we can segregate it into 15 and 5.
जी। Okay.
That's, that is कि 15% is the value of all physical, all physical things done with myself, either it's diet, either it's, uh, exercises, uh, anything which is aiding my physical body, Annamaya Kosha.
ji. Ji.
And 5% is the value of all the blood tests being done, because वो tests सिर्फ physical body के हो रहे हैं।
Okay.
एक्चुअली जहाँ से बीमारियाँ ओरिजिनेट होके आ रही हैं उसके लिए तो कोई मशीन ही नहीं बनी। तो वहाँ पर आकर के हमें एक कड़ी मिल जाती है सोचने के लिए, एक थॉट आता है कि 80% ऑफ the factor जो हमारे अंदर है, जिसको चेक करने के लिए कोई मशीन नहीं बनी है, तो उसके लिए अगर हम खुद ही खुद का चिकित्सक बन जाएं तो more than half of the journey is done by myself itself.
जी। सो ट्रू. So true. Sister, यहाँ पर एक सवाल आता है मेरे मन में कि अ, आज जितने लोग Health कॉन्शियस है, आज के जो हमारी जनरेशन है, या तो फिर मैं कहूँ जो आज की पूरी दुनिया है हमारी, सब लोग इंक्लाइन हो रहे हैं टुवर्ड्स Health कॉन्शियसनेस। एक फेज था हम सभी की ज़िंदगी में, आज से पाँच साल पहले या दस साल पहले, Health कॉन्शियस नहीं थे लोग इतने, लेकिन फिर भी Healthy रहते थे।
Yes. हम्म।
और आज हम जितने Health कॉन्शियस हो रहे हैं उतनी ही हमारी बीमारियां, प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही है। तो क्या हमें Health कॉन्शियस होना छोड़ देना चाहिए ताकि हम फिर से हेल्दी बन जाए, या फिर हमें क्या करना चाहिए?
अ, आपके बात करते करते रिया- सच में बहुत अच्छी लगी आपकी ये बात, बहुत अच्छा सवाल है कि हम आज बहुत ज़्यादा Health कॉन्शियस हैं।
जी।
You know why? क्योंकि हम Health खो चुके हैं, तभी तो Health कॉन्शियस हैं।
ओके। <laughs> ओके।
<laughs> जब Health थी तो Health कॉन्शियस नहीं थे।
राइट।
धीरे धीरे एक फेज़ आया, चेंजेस आए समाज में, सोसाइटी में, रहन सहन में, सब जगह ना एक चेंज आया, एक ऐसा चेंज आया कि हम बीमारियों की तरफ चल पड़े।
जी। ट्रू.
तो Health कॉन्शियस इसीलिए होना पड़ा, कह कह के, सुन सुन के आज हम Health कॉन्शियस हो गए, Because Health रही नहीं, है ना।
Right. Right.
इसीलिए कहा जाता है कि सेहत हमारा अमूल्य धन है और उसकी कीमत तब पता चलती है जब हम उसे खो देते हैं।
Right. So true, so true.
Anything, anything, suppose you have this very beautiful dress you are wearing, आज आपके पास ये ब्यूटीफुल ड्रेस है तो मे बी, मे और मे not be आप उसका, उसके तरफ कोई ज़्यादा ध्यान जाए, लेकिन जिस दिन आप इसको खो देंगे आपका ध्यान जाएगा कि ओ I had that beautiful dress, मुझे उसके लिए कमेंट्स भी मिले थे, तो फिर आपको लगेगा, फिर आप उसको अप्रिशिएट करने लगेंगे, फिर आप उसको मिस भी करने लगेंगे।
Thank you. Ji. जी। हाँ। True.
सो, यही चीज़ आज हमारे समाज के साथ हुई है कि क्योंकि हमने अपनी Health को खो दिया, बेशक वो हमारे wrong lifestyle, wrong living patterns, wrong diet या फिर हमारे मानसिक स्तर पर जो स्ट्रेस, दुख, गम, चिंता, टेंशन्स इतना सब आ रहा है, किसी भी फैक्टर्स की वजह से अगर हमने उसको खो दिया है तो एक टाइम आएगा बंदा कॉन्शियस हो ही जाएगा उसको लेके।
जी। So true, so true.
So this is the reason.
Absolutely, ये बहुत <laughs> डेप्थ वाली बात आपने कही है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ना सिस्टर कि Health एक ऐसी चीज़ है जो नेचुरली हेल्दी हम क्यों नहीं रह सकते। मतलब एक दिन हो या एक महीना बीते या दो महीना बीते या एक साल बीते विदाउट एनी प्रॉब्लम, ऐसा भी पॉसिबल है?
हम्म यस, बिल्कुल पॉसिबल है।
ये, ये ऐसा भी पॉसिबल लिटरली, because मुझे पता नहीं कि ऐसी कोई जगह या फिर कोई ऐसा स्टेट ऑफ माइंड एग्जिस्ट करता है।
Yes,
So what do you say about that?
it is it is possible, it is completely possible.
Okay,
But अब आपने पिछले सवाल में भी जो बात पूछी थी कि ये कैसे हो सकता है, Health कॉन्शियस होने की ज़रूरत नहीं है, नेचुरली Health आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन सकती है अगर हमें बेसिक चीज़ें पता हों।
ओके,
बहुत सारे बेसिक सूत्र हैं, बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं जो जैसे फॉर एग्जांपल वाग्भट जी को ले लें, उन्होंने पूरा का पूरा आयुर्वेद लिखा, उन्होंने अष्टांग हृदयम, अष्टांग संग्रह, कितना कुछ उन्होंने लिख दिया, उसमें सात हजार सूत्र दे दिए हम ह्यूमन बीइंग के लिए।
जी। जी जी। Seven thousand?
Yes, और जिनमें से मुख्य फिफ्टी सूत्रास तो हमने डिस्कस भी किए थे अपनी पहली सीरीज में।
okay जी।
उन्होंने जो इतने सारे सूत्र दिए, क्योंकि वो तो चले गए, आज we don't have Vagbhata ji with us, वो ऋषि हमारे बीच में नहीं है, लेकिन वो एक ऐसा ज्ञान छोड़ के गए कि अगर कोई व्यक्ति उसका अध्ययन कर ले वो 100 साल तक बीमार नहीं हो सकता।
Absolutely
उसकी ज़िंदगी में Health उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएगा, उसको सोचना नहीं पड़ेगा कि मैं अब क्या करूं, क्योंकि वो नेचुरली लिविंग प्रिंसिपल्स को फॉलो करते करते वो हेल्दी स्टेट ऑफ बीइंग पे पहुंच जाएगा।
right.
So same similarly naturopathy में भी, होम्योपैथी में, आयुर्वेद में बहुत सारे सूत्र मिलेंगे, बहुत सारे हमारे पास ऐसे प्रिंसिपल्स मिल जाते हैं जिनको अगर एक ह्यूमन बीइंग याद रखे या समझ ले, हमें कोई ऐसे ब्लैक बोर्ड पे लिख के याद नहीं करना है उसको, या अपनी रजिस्टर्स नहीं भरने हैं लिख लिख कर, only understand, only after understanding it if we follow it in the life, तो आप देखेंगे कि हम Health कॉन्शियस ना हो करके हम हेल्दी बीइंग बन जाएंगे।
Right. Oh wow,
तो फिर जब ऐसी चीज़ें होंगी और अगर घर में एक या दो लोग भी ऐसे हैं जो हेल्दी हैं, तो वो कहीं ना कहीं अपने आने वाले जो जनरेशन्स हैं उनको या घर में जो और सदस्य हैं वो सभी को गाइड करते रहेंगे कि नहीं नहीं ऐसे नहीं ऐसे कीजिए, ये ऐसा करना ज़्यादा अच्छा होता है, so you will be healthy for your life time.
right.
So this is the you know factor कि अगर हर घर में uh, किसी किसी को ये चीज़ों की नॉलेज हो, specially the female, specially the mother who is like a backbone to a family.
Ji,
अगर एक माँ को, एक फीमेल को घर में पता हो ये चीज़ें, तो वो पूरे परिवार को you know बीमारियों से बचा सकती है और उसको पता होगा।
एब्सोल्युटली
क्योंकि why we are sharing this series, it's like कभी कहीं पे अर्थक्वेक आ जाता है, कभी भी कहीं पे बाढ़ आ जाती है, तो उस समय doctors can not help so much कि सब जगह एक एक व्यक्ति के पास पहुंच के कुछ एड पहुंच रही है।
जी, right right,
यस, तो अगर हमें बहुत सारी बेसिक चीज़ों की नॉलेज होगी तो हम कैपेबल होंगे इमरजेंसी सिचुएशंस में खुद को संभालने के लिए।
wow, amaze,
So these are the things uh, we can you know do through this series.
address, absolute, बिल्कुल सिस्टर। तो एक बेसिक जनरल आइडिया अगर हम क्रिएट करें तो हम बेसिकली बेसिक रेमेडीज़ के बारे में बात करेंगे, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के लिए, छोटी छोटी बीमारियों के लिए जो हम डील करते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। Am I right?
Yes, हम common cough, flu, fever, cold ऐसे सिम्टम्स पे भी बात करेंगे। हम इमरजेंसी पेन मैनेजमेंट यानी कि इमरजेंसी सिचुएशंस पे भी बात करेंगे जो अचानक से आ जाती हैं and you are not able to even reach the doctor in time.
Ji, right,
Clinic दूर है, हॉस्पिटल दूर है, एकदम से कोई नहीं है बताने वाला कि कौन कैसे कैसे ठीक करना है इस चीज़ को।
जी,
यानी कि मान लीजिए अभी अभी एक मधुमक्खी ने स्टिंग कर दिया, मधुमक्खी ने काट लिया, तो तुरंत क्या करना चाहिए?
राइट, wow, this is so helpful, I am sure, I am very excited for this series.
तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो
Sister, जब मैं बात करती हूँ Health की, Health एक ऐसा शब्द है जो अ, एक, उसके साथ एक और वर्ड लाता है अवेयरनेस।
हम्म हम्म
क्योंकि जब हम हेल्दी होते हैं या जो भी व्यक्ति हेल्दी होते हैं इन अ वे वेयर वो फिजिकली फिट है, मेंटली फिट है, स्पिरिचुअली फिट है, तीनों ही एस्पेक्ट्स में अगर वो स्वस्थ फील कर रहे हैं, उसके पीछे सबसे बड़ा वैल्यू होता है अवेयरनेस का। अवेयरनेस कितना बड़ा रोल प्ले करता है to have to become your own doctor.
First of all, the basic awareness we need is to know the connection between body, mind and soul.
Okay,
ये तो बेसिक uh, मतलब अवेयरनेस है कि हमें ये पता हो कि मन, आत्मा और शरीर तीनों आपस में जुड़े हुए हैं, एक का प्रभाव दूसरे पर है।
जी जी
And we have already done a great series on it कि मन कैसे रोल प्ले करता है हमारी फिजिकल Health को भी ठीक रखने में या उसको बीमार करने में।
जी, बिल्कुल,
तो एक तो वो अवेयरनेस, दूसरा कुछ आयुर्वेद के या नेचुरोपैथी के या हमारे शास्त्रों में से योगाभ्यास, प्राणायाम, meditation, इनके ऊपर भी कितना कुछ है।
या
अगर उसकी भी अवेयरनेस हमें हो, दिन और रात की, सोने के पैटर्न, खाने के patterns and so many other things, तो अगर उसकी अवेयरनेस हो तो वो भी हेल्प करेगा।
right,
और तीसरी चीज़ है कि कहाँ रुकना, कहाँ जा कर के uh, मना करना, no, we should know when to say no और कहाँ जा कर के रुकना है। अगर भोजन को ले लें, कितना खाना कितना नहीं खाना, when to say no, when to have and not to have, ऐसे मतलब हर एस्पेक्ट में, ज़िंदगी के हर एस्पेक्ट में वो चीज़ें जुड़ जाती हैं। सो अगर अवेयरनेस है तो then we are really able to live a very healthy life. We should know कि yes, this is my awareness, this is the knowledge which I am having, और उस नॉलेज के बिहाफ पे I am leading a very healthy life.
True, Right,
Otherwise we are always dependent on a health expert, we are always dependent on a doctor for medicines because we think medicine is the only thing which can um, cure me.
बिल्कुल, cure it, बिल्कुल।
लेकिन ऐसा नहीं है। Actually it is only the thought behind taking medicine which cures us. It's not the medicine which cures us.
अच्छा, इस इसके बारे में आप थोड़ा सा बताइए क्योंकि this is really exciting.
<laughs> Yes, of course. Uh, see, the power of mind is a great, great thing.
Ji.
Power of mind पे बहुत बड़े-बड़े लोगों ने, स्कॉलर्स ने, बहुत लोग हैं इस दुनिया में जिन्होंने पावर ऑफ माइंड पे काम किया है और जिन्होंने ऐसे ऐसे मार्वलस एग्जाम्पल्स मतलब सेट किए हैं कि कितने घंटों तक आइसमैन है, ही सिट्स इन, मतलब uh, बिल्कुल फ्रोज़न, एकदम आइस के बीच में वो व्यक्ति बैठ जाता है, and from where that power is coming.
जी। जी। जी।
हम अगर बर्फ़ को ऐसे हाथ में भी ले लेते हैं थोड़ी देर तो will feel like कि बस छोड़ दो।
हाँ, विद इन सेकेंड्स हम छोड़ देते हैं उसको।
यस, लेकिन that person is called like an ice man. I am just giving an example कि हम अगर गूगल भी करके देख लें तो आइस मैन uh, कौन है, तो he is in I think above sixty and वो बहुत घंटों तक भी बर्फ़ में रह लेते हैं और बर्फ़ीले पानी में नहा लेते हैं।
जी। oh!
So how is able to do this? That's all breathing pattern, that's all your power of mind.
Right.
So in fact हमें कोई ये सब नहीं करना है ज़िंदगी में, हमें तो अपनी नॉर्मल बैलेंस्ड लाइफ जीनी है। लेकिन कहने का भावार्थ है कि पावर ऑफ माइंड इतना ज़्यादा uh, काम करता है हमारी ज़िंदगी में कि मैंने ऐसे लोगों को देखा, एक डॉक्टर का एग्जाम्पल है, one my father some time back told me that example कि वो अपनी वाइफ के साथ मूवी देखने गए थे।
जी। जी।
तो वाइफ को एकदम से ना हेडेक होने लगा एंड she said मेरे को हेडेक बहुत हो रहा है, चलो घर चलते हैं, कि I am not feeling like completing the movie now.
जी। जी।
तो उन्होंने क्या किया, जस्ट अ प्लेसिबो था, अपने जेब से एक uh, गोली निकाल ली और उनको दे दी कि तुम ये बाहर जाके खा लो और इससे ठीक हो जाएगा। And that was no medicine, it had nothing inside, वो जस्ट एक प्लेसिबो थी और she ate it, she came back and within five ten minute she said okay now I am okay, अब मेरा सिर दर्द चला गया, अब हम बैठ के मूवी इंजॉय करते हैं। फिर वो पूरी मूवी इंजॉय करके घर घर भी चले गए। मतलब so this is the thing I want to say, the power of mind, यानी कि वो जो एक थॉट था जो इस बात के साथ जुड़ गया कि ये लो गोली, ये आपका सिर दर्द ठीक कर देगी, बेशक वो गोली प्लेसबो थी, उसमें कुछ नहीं था, but because that information is giving to given to her, वो उस बात ने उसको बिलीव करवा दिया कि यस ये गोली मेरा सिर दर्द ठीक कर देगी, और सिर दर्द ठीक हो गया।
वाह।
So this is the power of mind.
Sister, एक और चीज़ जुड़ती है डॉक्टर शब्द के साथ, वो है will power.
जी।
क्योंकि will power एक ऐसी चीज़ है ना सिस्टर, जो कहीं ना कहीं मैं लैकिंग देख रही हूँ लोगों में आजकल। जो एक होता है ना कि भाई मुझे कुछ करना ही है, वो हमारे करियर के लिए हो रहा है, वो हमारे ग्रोथ के लिए हो रहा है, वो हमारे मनी मेकिंग में हो रहा है, लेकिन Health में एक will power की जो ज़रूरत होती है कि भाई नहीं, अगर मुझे ये चीज़ हार्मफुल है तो वो मुझे दिख रही है सामने में, बहुत सारे लोग खा भी रहे हैं, बहुत सारे लोग उससे खुशी-खुशी खा रहे हैं, उनके फेसेस पे स्माइल है, उनके फेस पे एक संतुष्टि है कि भाई मैं खा रही हूँ, it's so yummy. लेकिन मुझे पता है अंदर से कि ये रेमेडी मुझे शायद करमजीत सिस्टर ने दी है और मुझे ये करना चाहिए, I should do this and I should avoid this. लेकिन वो will power की कमी होती है। ये मैं शुरुआत में क्यों लेना चाहती हूँ, ताकि हम पूरी सीरीज़ जब करें तो जो भी हम रेमेडीज़ दे, जो भी हम सॉल्यूशंस दे, उन पर हमारे जो दर्शक है और शायद मैं भी, हम सब मिलकर will power को स्ट्रांग बना पाए। इसके बारे में आप छोटी सी रोशनी डाल सके, स्पिरिचुअली क्या रोल प्ले करता है will power में?
देखिए, जब हम ऐसी बात को उठाते हैं जहाँ हम कहते हैं कि why I am not able to avoid this when I know it is harmful, तो ये वो सिचुएशन है कि हमारे मन पर हमारा कंट्रोल uh, नहीं कह सकते, बट लाइक मैं अपने मन का गुलाम हूँ।
जी, जी,
मेरे मन की कुछ डिज़ायर्स, कुछ इच्छाएं अगर बिगड़ चुकी हैं तो I am not that capable कि मैं अपने मन को जीत सकूं, लेकिन मन मुझे जीत रहा है, है ना।
जी, जी,
तो ये चीज़ें क्यों होती है? Because awareness, again awareness नहीं है।
Right,
Awareness of being in communion in the companion of God, कि परमात्मा से जुड़ कर के कहीं ना कहीं हमें शक्ति तो मिलती है, हमें वो पावर्स मिल जाती हैं।
अच्छा, बिल्कुल,
You know when you are connected with any being who is higher to you, कोई भी पर्सन जो हमसे ज़्यादा शक्तिशाली होगा, जो हमसे ऊंचा होगा, हमसे बड़ा होगा, उससे जुड़ कर के हमें भी पावरफुल ही महसूस होगा।
जी, सो ट्रू,
सो परमात्मा में तो will power की कमी हो ही नहीं सकती, वो तो सागर है, हर चीज़ का सागर है, is an ocean of everything.
जी,
तो when we are even aware of our own inner senses, physical, mental, all the senses, अगर हम उनके अवेयर हैं, all the chakras, our breathing patterns, the soul, the innate qualities of the soul, तो वो सारे एस्पेक्ट्स जब आ जाते हैं तो फिर आप जब परमात्मा से भी कनेक्ट होते हो, डेली मेडिटेट करते हो, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर वो will power, वो सहन के सहन करने की शक्ति, इवन बीमारी आ गई है तो उसमें से बाहर निकलने की पावर, और उस टाइम पीरियड में जो पेशेंस लेवल रखना होता है वो वो सारी चीज़ें आनी शुरू हो जाती हैं हमारे अंदर।
ji, How beautiful.
Otherwise a person gets panic, या हम सुनते नहीं हैं, सुनकर के भी इग्नोर कर देते हैं, या हम हौसला ही नहीं रख पाते, पेशेंस ही नहीं रख पाते। यू नो बहुत सारे, बहुत बार देखा कि समटाइम्स लोग सिर्फ बात करके ठीक हो जाते हैं।
Hmm.
And there are people in my experience, in my practice also, कि वो सिर्फ फ़ोन करके जब अपनी बीमारियां सुना देते हैं, सुनाने से भी ठीक हो जाते हैं।
Hmm.
उनको लगता है हाँ, the doctor has listened to my whole story, now it's fine. उनको इसी से संतुष्टि मिल जाती है। So sometimes even I worry, मतलब uh, मैं भी उस चीज़ को वंडर वंडर मतलब वंडरफुल लगता है मुझे कि कमाल है, मतलब मैंने तो कोई रेमेडी भी नहीं दी, <laughs> I have not given any solution for the problem, but I have just given my ear, सिर्फ सुना है बैठ के, तो वो सुनने से ही उनको संतुष्टि मिल रही है कि हाँ किसी ने सुन लिया, अब हम ठीक हो जाएंगे।
Yeah.
So this is all which is connected to the soul and the daily practice of meditation और योगा प्राणायाम। तो धीरे धीरे आपकी will power towards your life, towards the journey of your life, वो कहीं ना कहीं बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है।
बिल्कुल सिस्टर, ये बहुत अच्छी बात आपने कही है कि किस तरह से स्पिरिचुअलिटी ये हर चीज़ का सोल्यूशन है। आ, हम अगर बात करें to be your own doctor इस सीरीज़ की, तो इसमें स्पिरिचुअलिटी भी बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा, आ, क्योंकि आ, ब्रह्मा कुमारी इसका यही मैसेज है कि जहाँ स्पिरिचुअलिटी है वहाँ Health है, वहाँ पर आप फिजिकली फिट है, वहाँ पर आप मेंटली फिट है और आप सोशली भी फिट है, एज वेल एज मेंटली भी आप बहुत स्टेबल फील करते हैं।
जी,
Thank you so much sister, thank you for coming in our show. Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने जाना कि हमें खुद का डॉक्टर क्यों बनना है, क्योंकि आजकल की जो अ, दुनिया है दोस्तों, उसके बीच में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस हैं, बहुत सारे टेम्पटेशंस हैं, बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट्स हैं लाइफ के जो आपको अट्रैक्ट करेंगे। हम सिर्फ इतना बोल सकते हैं कि आप सब कुछ करिए, लेकिन एक बैलेंस बनाने के रखिए, और वो बैलेंस तभी ही क्रिएट होगा जब आप खुद के डॉक्टर बनेंगे। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane Asan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi Bane Asan, Brahma Kumaris Godlywood Studio, Shantivan, Abu Road. Call 8094913487.